हलो फ्रेंड्स, आइम संतोष, वेलकम टू आय सूत्रा, दोस्तो आप योप यॉर आल डूइंग वेरी वेल, आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होगे, आपका भी UPSC प्री का जो एक्जाम हुआ वो बहुत अच्छा होगा, मेरा भी काफी अच्छा एक्जाम हुआ ह तो दोस्तो आशा करता हूँ, आगे भी आप प्री के बाद मेंस की प्रेपरेशन में लग जाएं, दो-चार दिन का रेस्ट था, थोड़ा से एक काफी समय से पढ़ते चले आ रहे हैं, आप भी, मैं भी, तो थोड़ा से एक रेस्ट चाहिए होता है, रेस्ट के बाद लेक मतलब आप लाइफ में, जो भी लाइफ में आपका गोल हो, जो भी आपके एस्पिरेशन्स हो, उन्हें आप अचीव करने के लिए पूरी अपनी ताकत से, पूरी इतनी शिद्दत से लग जाएए, कि जब आप उस लेवल पे पहुँचे, तो फिर आपको कुछ ऐसी चीज आता था, वो एटलीस्ट बनके दिखात चुका हूँ, तो ये था दोस्तो आज का मोटिवेशनल कोर्ट, अब दे देता हूँ आपको कोरोना अपडेट्स, एटलीस्ट सिर्फ इंडिया के अगर आप केसे देखेंगे, तो लगभग 69,6,151 टोटल कोरोना पॉजिटिव पे है, और 1,6,521 टोटल डेट्स इंडिया के अंदर हो चुकी है, रिकवर्ट केसे जगर आप देखेंगे, तो लगभग 59,6,069 लोग पूरी तरीके रिकवर होके और रिकवर होके पूरी तरीके घर जा चुके हैं, तो अच्छी चीज ये है, यूएस अभी भी टॉप पे ब बड़ नहीं रहा है, हमारे देश में पर डे लगभग 70-80,000 के बीच में जो केसे पर डे आ रहे हैं, ये काफी खत्रे की घंटी है, आपको भी अब जब हमारी कौनमी काफी ज़्यादा खोल दी गई है, तो आपको एक अवेरनेस लाने की ज़रूत है अपने आपके अंदर जिससे कि आप भी जब भी पब्लिक प्लेस में जाएं, तो अपने एक कॉंशेस रहें कि आप कहीं इंफेक्शन लेके घर ना आजाएं, घर आईए, हाथ धुलिए, अच्छे से हाथ लगभग 12-13 सेकंड तक हाथ धुलिए, उसके बाद सैनिटाइस करिए अपने आपको ट संत्री रहे हैं, दलितों के जिनें एक काफी बड़ा लीडर माना जाता है, राम विलास पासवान जी, उनका निधन हो गया है, तो उनको एक तरीके से आप बोल सकते हैं, काफी ज़्यादा शद्धांजलियां दी जा रही हैं, और ये हमारे जो लगभग चार बार ये कंट पार्टी है, लोग जन्शक्ती पार्टी जिनके जो बेटे हैं, चिराग पासवान जी, अभी ये फूट, जो फूट कॉर्परेशन ओफ इंडिया थे, उसके ये मिनिस्टर थे, तो काफी अच्छा इनका वो था, लेकिन अब इनको हार्ट अटैक आया और ये नहीं रहे, तो थोड़ा सा याद रखिएगा, उसके बाद एक और जो सबसे मुझे एक आप बोल सकते हैं, बुरी खबर लगी, क्योंकि जिस तरीके से, अब कल जो मुंबई के पुलिस कमिशनर जी हैं, उन्होंने कल जो बोला कि टी आर्पी खरीदी जा रही थी एक तरीके से, टी आर परसन जैसे कि हम लोग टी वी देखते हैं, कैसे टी वी में इतना मैनिपलेशन करके न्यूज को एंटर्टेन्मेंट के तरीके से परोसा जाता है, तो वो कहीं न कहीं जो आम इंसान है, उसकी जो एक तरीके की भावना हैं, उससे खिलवाल करने वाली बात है, आप सोचिए कि जो बैरो मीटर होता है, जिन जिन जैसे बहुत सा बैरो मीटर मैं अगर बैसिकली आपको बता हूँ, बैरो मीटर मतलब वो होता है, जिससे आप कहीं पे भी किसी के घर में अगर वो मीटर लगाएंगे, तो ये डिटेक्ट किया जा सकता है कि कौन बंदा कितने देर कौन सा चैनल देख रहा है मतलब अगर आप स्टार प्लस 15 मिनट देख रहे हैं जी न्यूज पांच मिनट देख रहे हैं इंडिया टीवी आप 10 मिनट देख रहे हैं रिपब्लिक टीवी आप एक घंटा देख रहे हैं तो हर एक चीज आपको बताएगा और यही चीज में हिरा फे पैसा दे के उन्होंने बोला कि आप रिपब्लिक टीवी चला के छोड़ दीजे देखिये चाहे ना देखिये हर महीने आपके खाते में पैसा आ जाएगा तो इस तरीके से आप समझ सकते हैं TRP को मैनुपिलेट किया जा रहा है और जब जादा इनके पास TRP आई तो इनके पा जो कमिशनर साब ने बोलाए कि जो अवायद कमाई है ये इसको भी सीज किया जाएगा तो ऐसी सारी चीजें तो दोस्तों आप जो भी निउस देख रहे हैं बहुत ही सावधानी से देखिये बहुत ही आप ये समझ लिजे मीडिया आपको पूरी तरीके बेवकूब बनाने के लिए आज की डेट में बैठा हुआ है चाहे कोई साबी क्यों नहों रिपब्लिक टीवी हो या फिर मैं दूसरे चैनलों का नाम नहीं लूँगा लेकिन आप सोचिए ऑथेंटिसीटी किसमें हैं ऑथेंटिसीटी कुछी एक दो तीन चैनल है ऐसे जिनमें ऑथेंटिक न करना है क्या मुझे चोड़ना है वैसे ही इसमें भी आपको जरूरत है आज के समय में कि आपको क्या देखना है और क्या नहीं देखना है तो दोस्तों यह था ट्यार्पी का एक ऐसा मतलब मैंने जो देखा था ना इसे मुझे बहुत ही बुरा लगा कि यार लोग इडिटिंग होती क्या है जीन एडिटिंग दोस्तों बेसिकली अगर मैं आपको बताऊं जैसे आप यह देख रहे हैं यह हमारा डियने इस डियने में कई बार क्या होता है जैसे यह जो रेट वाला पार्ट है मान लिजे यह रेट पार्ट जो यहां लगा था इसमें कुछ खराबी आ गई या फिर इसमें कुछ इंफेक्शन हो गया तो अब क्या होगा इस पर्टिकुलर पार्ट को अगर आप निकाल के दूसरा पार्ट लगा दे जो सही है सही वाला डियने तो इसे आप बोल देंगे जीन एडिटिंग आप मान लिजे इसमें क्या इसके बहुत स आपको जो कैंसर है एचाइवी ए फिर यह सारी हरण का जो रिसपांसिबिलिटी सब्सुते हैं जो डियने होता है उग्या है वह रिस्पांसिबल होता है तो अगर डियने को आप सही कर पाए तो कहीं नगभी स्वस्त्रक पाएंगे तो इनका एक तो यह यूज हो गया दू पेमाने पे हो सकता है, बड़े पेमाने पे कैसे, जैसे आप ने सुना होगा designer baby, designer baby क्या होते है, designer baby जैसे आप ने बोला, जैसे आप कल को baby करेंगे, baby बच्चे plan करेंगे तो आप अगर चाहते हैं कि मेरा जो बेटा है, उसकी body रितिक रोशन की तरह हो, उसकी आवाज अमिताब बच्चन की तरह हो, उसकी जो acting skills है, वो शारुक खान की तरह हो, उसकी जो sports skills है, विराट कोहली की तरह हो, तो इस तरीके का, अगर आप कई तरीके की एक demand बना के, उस हिसाब से उस बच्चे को edit करवाते हैं उस बच्चे की gene को edit कराते हैं तो वो कहीं न कहीं एक तरीके से दुरूपयोग हो जाएगा आप सोचिए ना कि फिर तो सभी लोग यही quality करने लगेंगे ना कि जिससे उन्हें जो जो चीज़े अच्छी लगी वो करवाया और उसके फिर उन्होंने देखा कि हाँ यह ऐसा बच्चा हमें चाहिए तो यह सब के लिए अगर ऐसा ही होने लेगा तो दुनिया में तो बहुत बड़ी एक तरीके का war like situations create हो जाएगी तो यह सारी चीज़े बचने के लिए यह जो है अभी जो precise technology बना दी गई है उसके काफी ज़दा side effects देखने को मिल सकते हैं सबसे पहला designer baby मैं अगर आपको बता हूँ तो वो चाइना में देखने को मिला था CRISPR technology CAS9 करके जो था वो आपने 2019 में question भी आया गया था CAS9 के बारे में पूछा गया था जो की gene editing से ही related था इस बार जो अभी मैं आपको आगे बताऊंगा जो basically nobel पुरुसकार जो मिला गया है chemistry के लिए वो भी इसी के लिए दिया गया है अब basically आप देखे genes होती क्या है genes basically जो होते हैं वो DNA होते हैं जो की जिनको आप बोलते हैं di-oxy-ribonucleic acid genes के अंदर एक तरीकी की bio information होती है जिससे की किसी भी individual की identity का पता लगाया जा सकता है आपको याद होगा कुछ साल पहले एंडी तिवारी जो की ये congress के काफी कददावर नेता थे उनका जो बेटा था राजशेकर उसने एंडी तिवारी पे ये इलजाम लगाया था कि मैं इनका पुत्र हूँ लेकिन एंडी तिवारी ने जो है deny कर दिया था उसके बाद वो code से permission लेके आये थे फिर DNA test हुआ थो DNA test के बाद ये clarify कर दिया गया था कि हाँ राजशेकर जो की एंडी तिवारी का ही लड़का है उसके बाद हलाकि एंडी तिवारी को उन्हें अपनाना भी पड़ा था और सारी चीज़े देखने को मिली हलाकि अब राजशेकर और एंडी तिवारी दोनों ही अब इस दुनिया में नहीं है खैर ये आपको एक example देने के लिए था फिजिकली अगर आप देखेंगे कहीं पे भी जो जीन एडिटिंग की अगर आप बात करें जीन एडिटिंग से अच्छी हाइड पाई जा सकती है इसकी हेर कलर या यह सब जो भी है आई साइट्स इंटेलिजेंस या कुछ बिमारियों से एक तरीके से आप बचाओ यह सब जीन एडिटिंग के माध्यम से एक इंसान के अंदर एंशूर किया जा सकता है कि उसको यह सारी चीज़ें अच्छी उसका जो जीन एडिट करके दी जा सकती हैं अगर आप देखेंगे एन अबिलिटी तो ऑल्टर दिस इंफॉर्मेशन गिव साइंटिश दपावर तो कंट कोली चाहेंगे विराट कोली बना लेंगे सचिन चाहेंगे सचिन बना लेंगे रितिक चाहेंगे रितिक बना लेंगे डॉनल्ड ट्रम चाहेंगे डॉनल्ड ट्रम बना लेंगे जो भी आप चाहेंगे वो उस बेबी को उसके तरीके से बना सकेंगे तो इसके बहुत जाद बेसिकली इसका जो एक्शुल नेम है जिनोम एडिटिंग ही बोलते हैं यह ऐसा ग्रूप है टेक्नोलोजी का जिससे की साइंटिस्ट को यह एक तरीके की एक पावर मिलती है कि वो किसी भी कोई भी परसन हो इनसान हो या फिर जानवर हो या फिर प्लांट हो उसकी डियने में चेंज ला सकते हैं आपने सुना होगा जीम क्रॉप्स बीटी क्रॉप्स तो यह सब क्या होता बीटी ब्रिंजल आपने सुना होगा जो की जैसे पेस्ट के लिए जो रेजिस्टेंट होता है मानलीजे जो बीटी ब्रिंजल हो गया बीटी कॉटन हो गया यह सब जो होती ही कि आपने देखा होगा जो कीट पतंगे होते हैं पेड़ों में जो पेड़ लगाए जाते हैं खाने के लिए जैसे आपने देखा ब्रिंजल हो गया या फिर दूसरी क्रॉप्स होगे अगर उसको जेनेटिकली मॉडिफाइट करेंगे तो मानलेजिए उसमें जो भी फल लग है या फिर जो भी पेड़ की पत्तियां उसको अगर कोई कीट पतंगा खाएगा तो वह मर जाएगा इस तरीके से आप एड़िट करिए कि वह सिर्फ इंसानों को फाइदा पहुंचाए और जो पेस्टिसाइट्स हैं उनको नुक्सार लेकिन इन सब चीजों का कहीं न कहीं देखने को ना मिले तो आइडिया रखिए का इस बारे में भी यह जो टेकनोलोजी है यह अलाव करती है कि जो जनेटिक मेडीरियल एड किया जाता है वो अपने हिसाब से एड किया जा सके रिमूव किया जा सके अपने हिसाब से अपनी जरूरत के हिसाब से ऑल्टर किया ज से के जीन एडिटिंग अगर आप देखेंगे तो इसको सबसे जाता एक्रिकल्चर में यूस किया जाता है जैसा मैंने अभी आपको बताया क्रिस्पर जिसके बारे में क्वेश्चन भी पूचा गया था 2019 में यह एक जीन एडिटिंग टेकनॉलजी है जो की replicate करती है natural defense mechanism in bacteria to fight virus attacks मतलब body में अगर कोई भी virus का attack हो रहा है तो आप जीन एडिटिंग करके उस body से उस body को basically उस बिमारी से बचा सकते हैं जैसे TB के virus है TB का जो bacteria है वो आपकी body में आपने जीन एडिटिंग अपनी body में करवा ली और आपको TB के patients के बीज में बिना mask लगा है वो खास रहे हैं चीक रहे हैं जो भी infection है वो आप जाएंगे उनके बीज में न तो आपको TB का कोई impact ही नहीं पड़ेगा तो इस तरीके से आप समझ सकते हैं आपकी body immune हो जाती है एक तरीके से जब आप अपनी body में अपने हिसाब से editing करवा लेते हैं CRISPR Cas9 जो technology है इसमें basically cut and paste mechanism है जो की DNA में किया जा सकता है जिसमें genetic information होती है अगर आप देखेंगे prevention the preventing the complex diseases जैसे की cancer हो गया heart disease हो गया उसके बाद आप देखेंगे mental illness हो गया human immunodeficiency virus जिसे आप HIV बोलते हैं यह सब virus से यह सब बड़ी-बड़ी बीमारियों से बचा जा सकता है उसके बाद मैं आगर आपको बताओं इस बार Nobel Prize जो की chemistry के लिए इसी लिए दिया गया है क्यूंकि Emmanuel जो कार्पेंजिनेर जो है यह फ्रैंस की है और जेनिफर डूंडो जो है डॉंड़ना यह यूएस की है इन्हें इसलिए जीन एडिटिंग टेकनीक के लिए ही जो है यह इस बार Nobel Prize दिया गया जीन एडिटिंग टेकनीक जिसे आप CRISPR, Cas9, DNA, स्नाइपिंग, सिजर्स भी होलते हैं बहुत इंपॉर्टेंट है क्यूंकि अगर आप देखेंगे आने वाले टाइम में जो भी अग इंपॉर्टेंट है याद रखिएगा सबसे पहले जो नोबल प्राइज दिया गया है कि मतलब जो एक टीम है जिसमें सिर्फ वुमेन लेट टीम है मतलब उसमें कोई भी पूरुष नहीं है तो वुमेन एंपावर्मेंट से रिलेट आप इसे कर सकते हैं कभी कोई क्वेश की इस परसनालिटी का याद रखिएगा इसमें अगर जो टूल आप देखेंगे तो रिसर्चर जो है उन्होंने डियेने को बहुत ही जादा प्रिसाइजली चेंज किया है एनिमल प्लांट और माइक्रो और्गनिजम में बहुत ही हाई प्रिसिशन के साथ मतलब बहुत ही स देखने को मिल सकती है ड्रॉट जैसे कि आप देखने को सूखा और जो कीट पतंगे होते उनसे हमारी फसलों को बचाया जा सकेगा काफी जदा अच्छे से उसके बाद इन्नोवेटिव कैंसर ट्रीटमेंट्स को नए-ने कैंसर ट्रीटमेंट्स आपको देखने को मिलते है जिससे कि बहुत बड़े प्यमाने पे लोगों की जान बचाई जा सकती है चाइना ऐसा पहला देश था जहां पे एक इंटरनाशनल स्कैंडल हुआ था जीन एडिटिंग की वज़े से तो याद रखिए कि सबसे पहले जीन एडिटिट कहां किया गया था तो वो चाइना के के लिए बहुत ज़्यादा हाई प्रिसेशन की ज़रुत होती है माइक्रोइस्कोपिक चीज़े होती है बिल्कुल आपको बहुत ज़्यादा फोकस करके यह सब काम करने होते हैं तो अब जब यह सफलता मिल गए तो आने वाले टाइम में बहुत अच्छी अच्छी टेक्न चैनल को रखा गया है 149 1949 जो है इंडियन कॉंस्ट्यूशन यह प्रोवाइट करता है कि CAG जो होगा इसे प्रेसिडेंट के द्वारा इंडिया के प्रेसिडेंट के द्वारा अपॉइंट किया जाएगा याद रखिएगा CAG इज अपॉइंटेड बाइ प्रेसिडेंट इंडिया बहुत जादा इंपॉर्टेंट कोश्चन बन जाता है अक्सर वंडे एक्जाम में ऐसे कोश्चन पूछ लियाते है CAG का जो जूरिश्डिक्शन होता है CAG आप देखेंगे जम्मू के अंदर CAG का जूरिश्डिक्शन देखने को मिला 1958 में तो जो ओल ओवर इंड 1971 में जो Central Government है उसने CAG जो थी इसकी Duties, Power और Conditions जो है एक्ट 1971 के तहत निर्धारित करी गई थी जो एक्ट था इसने CAG को ये Responsible बनाया कि वो बोथ Accounting और Auditing Duties जो है वो Central और State Government के जो भी Audits होते है वो CAG ही करेगा अगर आप देखेंगे 1976 में CAG was relieved from accounting functions, accounting functions से जो एक तरीके से मतलब जो पावर थी कि वो accounting का काम देखेगा, वो accounting का जो काम है वो देखना बंद कर दिया गया था 76 अगर थोड़ा साथ CAG को हमारे देश के CAG को ब्रिटिश जो अंग्रेजों के CAG होते है अंग्रेज जो वहां से compare करेंगे यूरोप के तो आप इंग्लैंड वगएरा के तो आप देखेंगे तो इंडिया का जो CAG होता है उसके पास पावर है audit करने की वो audit कर सकता है लेकिन कोई भी पावर नहीं है CAG जो हमारे देश का है उसके पास मतलब अग्र मेरे जैसे सरकार के पास 1 लाग करोड़ रुपाए है तो एक लाग करोड़ रुपाए सरकार कोई पास कोई पावर नहीं है कि वो सरकार को रोग सके कि नहीं आप इसमें ही मत खर्च करिए और भी बड़ा घोटाला हुआ तो वहाँ पर auditing कर सकती है लेकिन किसी भी तरीके का ये नहीं है कि आप पहले से CAG ये ensure कर सकी कि पैसा सही जगे खर्च हो उसके बाद आप देखेंगे CAG जो है ये जो British जो अंग्रेजों के जो CAG होते हैं उनके पास ये power होती है कि वो उसे expenditure खर्च क लिए transparency और accountability से related बहुत ज़्यादा important बन जाता है कि हमारे देश में भी कुछ ऐसा ही होना चाहिए तो ये सब चीजे हैं उसके बाद अगर आप देखेंगे जो ब्रिटेन के जो CAG होते हैं वो member of parliament होते हैं member of parliament होते हैं और वो वहाँ पे house of commons के member होते हैं तो वो अपना उनक बात रख सकते हैं वहीं इंडिया के CAG के पास power तो है लेकिन वो एक तरीके से बोल सकते हैं आप power without wings तो एक तरीके से आप ये बोल सकते हैं उसके बाद अभी क्या हुआ हुआ है करनाटक के अंदर ये बात उठी है कि करनाटक जो state legislature है उसने बोला है कि जो CAG है वो एक audit एक बड़ा audit करें जिससे की COVID-19 का equipment जो भी करनाटक के अंदर लाए गए हैं वहाँ पे जो भी पैसा खर्च किया गया है state government के दौरा disaster response fund के तहत उसके उसके लिए audit करें अगर आप देखेंगे CAG अगर चाहे तो corruption पे काफी अच्छे से लगाम लगा सकती है अभी जब pandemic का time चल है CAG जो है यह audit करके ensure कर सकती है कि हमारे जो health sector है इसमें checks and balances बने रहें कोई भी corruption ना हो तो यह सब चीजे है अगर CAG अच्छे से काम करेगी तो यह सब चीजे ensure करी जा सकती है लेकिन अगर आप देखेंगे expenditure का जो की power नहीं है तो अगर expenditure का भी power आ जाएगा की expenditure पर ही check रखी जाएगी तो फिर हमारा जो आप देखेंगे ना corruption का major portion कट किया जा सकता है तो आप अगर critically इसको examine कभी करने को आज आए CAG तो हम आप यह direct आप यह चीज़ quote कर सकते हैं कि हमारे देश में CAG को power चाहिए कि वो पैसा खर्च होने से पहले और खर्च होने के बाद दोनों को audit करने की उसके पास power शमता होनी चाहिए तो यहां पर political allegations करनाटक के अंदर लगाए गए कि 2000 करोड रुपए का एक तरीके से गबन किया गया जो equipment kits है sanitizers है ventilators है mask के खरीद में तो यह एक तरीके से अब जब CAG audit करेगा तो देखें क्या निकल गया आता है अब यह opportunity है CAG के पास कि वो जो भी corruption किया गया disaster management के तहत में उसका परदाफाश करे करनाटक का जो state human rights commission है उसने यह allegations लगाए है इलजाम लगाए है कि जो violation of rights of people है वो treatment जो उन्हें मिलना चाहिए वो नहीं मिली है इसलिए उनकी जो right से उनका violation हुआ है proper दवा नहीं मिली अगर सारे major purchases government entities के देखे जाने हैं तो उसमें सबसे substantial improvement दिखेगा disaster management में और उसके बाद यह ensure किया जा सकेगा कि transparency, integrity, honesty, effective service delivery, compliance एक तरीकी का बना रहे government के दवारा और proper governance होनी चाहिए जिससे कि यह ensure है कि corruption कम से कम रहे corruption का जो level है कि मतलब आप सोचिए 5-5 दो-दो रुपए के sanitizer 20-20 रुपए के बेचे जा रहे हैं, PPE kit 100-100 रुपए की PPE kit 500 रुपए की बेची जा रहे हैं, उसी तरीके आप देखेंगे जो mask वगएरा है, यह मतलब यह सारी जो चीजे हैं, इनको सबसे essential commodities हैं तो इनको सही से बि पर time-to-time transparent audits होते रहेंगे, अगर आप देखेंगे necessary CAG जो undertakes the performance audits of जो audits करती है, CAG state level पे वो है, COVID-19 related procurements, COVID-19 के time पे जो procurements किये गए, जो भी PPE kits, masks वगएरा जो खरीदे गए, उसके जो central government health scheme है, CGHS के तहर जो लोगों का इलाज किया गया, उसका audit कई बार ऐसा होता है कि hospital में कोई बंदा admit होता ही नहीं है, लेकिन उसको विमार दिखा के उससे उसके नाम पे पैसा एट लिया जाता है, तो ये सारे चीजों का audit करना बहुत जादा ज़रूरी है, बहुत बड़े पैमाने पे corruption होता है, ऐसा ही corruption कहीं न कहीं एक proper efficacy और service delivery लाई जा सकती है, जिससे कि ये ensure किया जा सके कि एक quality है वो बनी रहे, drugs की मतलब दवाओं की जो quality है वो बनी रहे, जो proper treatment है वो available रहे, तो ये सारी चीजे हैं जिससे कि CAG अगर proper audit करेगा तो ये जो लोगों की बड़ी परेशानी को एक तरीके से address कि किया जा सकता है, तो दोस्तों ये था total आज का lecture, अगर आपको मेरा lecture पसंद आता है तो like, comment, share, subscribe करना बिल्कुल मत भूलिएगा, अभी मैं आपको सारी जो भी मैंने previous PDF pending है, वो सारी PDF आपको आज available करा दूँगा, तो दोस्तों ये था आज का total lecture guys, thank you guys, जय हिन